नमस्कार सत्ता के मावारत में आपका बहुत बहुत स्वागत में हुआ आपके साथ मनुरा सकसे ना राजसबस सांसर स्वाती मालिवाल के साथ हुई पीटाई की कहानी अब एक बेहज संसरी केज मोड पर पहुँच गई है क्योंकि इस केज से जुड़े जो वीडियो सामने आए है वो अपने आप में 13 माई को सी एम हाउस में हुई घटना की पूरी कहानी बया कर रहे है यह रपोर्ट देखिए पहर आएगा 13 माई की घटना का सच सीसी टीवी से बे परदा होगा एक एक किरदार सबूत बोलेंगे राज खोलेंगे दिल्ली के सीम आवास में 13 माई को क्या क्या हुआ यह कहानी भले ही परदे के पीछे है लेकिन इसी परदे को हटाने के लिए एक एक वीडियो एक एक तस्वीर को बारीकी से खंगाला जा रहा है यह वीडियो उस वक्त का है जब दिल्ली के एमस में स्वाती मालिवाल का मेडिकल टेस्ट हुआ था सूतरों के हवाले से स्वाती मालिवाल के मेडिकल रिपोर्ट में भी चौकाने वाली बातों का पता चला है मेडिकल रिपोर्ट के मताबेक एक्सरे और सीटी स्कैन में पता चला है कि स्वाती मालिवाल के चेहरे पर अंदरूनी चोट के निशान है और उनके राइट हैंड माना जाता है जो वाइबव कुमार विपव कुमार वो जा करके उनके पार्टी के एक महिला सदस को और राजे सबा मेंबर को और कल परसों तक जो महिला आयो के हेड थी वो महिला कोनी के अपने गर में विन ही सीटेड इन इस हाउस चल रही है उनको कुछ उसके बारे में चिंता नहीं है और उसके उपर बयान देने का भी आत्म विश्वास जिनका नहीं है ऐसे सीम केजरिवाल पुरे सामने आकर के शमा मांगना चाहिए ऐसे लोगों को सबक सिखाने की आउ सकता है कारूनी कारवाई करने की आउ सकता है और ऐसे लोगों का बचाव करके मलब जो आवी तो भरहष्टाचार के आरोप में जेल में थे जमानत पर आये हैं तो जोन को फिर जेल जाएंगे लेकिन जिस परकार से आमादमी पार्टी की ही एक राजसभा महिला सांसत के साथ उनी की आखों के सामने उनी के घर में इस परकार की घटना हो जाती है वह सरमसार करने वाली है जो दावा स्वाती मालीवाल की मेडिकल रिपोर्ट्स में किया गया है कुछ-कुछ वैसा ही वीडियो में भी दिखाई दी रहा है क्योंकि एम से मेडिकल टेस्ट कराने के बाद जब स्वाती मालीवाल घर पहुँची तो वीडियो में वो लंगडाती हुई दिखाई दी रही थी और संभल संभल कर चल रही थी खुद F.I.R. में भी स्वाती मालीवाल ने ये बताया है कि 13 माई को CM हाउस में किस बेहरहमी के साथ बिभव कुमार ने उनकी पिटाई की CM के अवास में जहां वो प्रेजन थे मेरे ख्याल से उनके स्टेटमेंट में ये है कि उनकी जानकारी में था ये हो रहा है तो अगर CM की जानकारी में था तो ये बहुत बड़ा कुश्चन CM के उपर भी आता है उधर BJP महिला मोर्चा लगातार इस मामले में आम आदमी पार्टी को घेर रहा है CM हाउस के बाहर परदरशन हो रहा है सूतरों के हवाले से खबर ये भी है कि 13 माई के पूरे रहस्य को बेपरदा करने के लिए पुलिस ने अपना एक्शन तेज कर दिया है खबर है कि इस मामले में नौर्थ दिस्ट्रिक और क्रैम टीम पूरे केस की जाच में जुटी है सबसे पहले पुलिस पूरी घटना की टाइम लाइन बनाएगी यानि पुलिस 13 माई को हुई घटना का सीक्वेंस तयार करेगी सीक्वेंस के हिसाब से ही CCTV को खंगाला जाएगा CM हाउस के घर के बाहर लगे आठ CCTV की जाच की जाएगी CM हाउस के गेट पर कौन कौन मिला सब के बयान दर्ज होंगे जिस टैक्सी से स्वाती मालीवाल CM हाउस पहुची थी उसके ड्रैवर का बयान भी दर्ज होगा सौती मालीवाल को केजरीवाल के घर कौन कौन मिला उनके भी बयान लिये जाएंगे पहली बात तो इससे ज़्यादा निंदनी है और शर्मनाग नहीं हो सकता कि एक मुख्य मंत्री के आवास पर एक महिला के साथ इस तरीके की घटना घटी हुए जिस तरीके से और ये बात कोई नकार भी नहीं सकता है उनी की पार्टी के एक वरिश राज्यसबा सांसन ने इस बात को स्विकार किया है और उसके बाद मुख्य मंत्री का रवाया देखिए जिनके ओपर आरोब लगे हैं उनी को लेकर कल अखिलेज जी की प्रेस कॉन्फरेंस में वो अपने साथ लेकर गए हैं तो कैसे कोई विश्वास करेगा कि ये कारवाई करेंगे और दूसरी सबसे बड़ी बात अगर एक मुख्य मंत्री के आवास पर ही महिला सुरक्षित नहीं है तो दिली में आम महिलाओं का क्या होगा मैं सिर्फ ये कहूंगी कि कोई भी महिला के साथ कोई भी अत्याचार हो या मॉलेस्टेशन का कैस तो F.I.R. दर्ज करना बहुत जरूरी है हम चाते हैं कि महिला सुरक्षित हो और यहां देखने मिलता है कि महिला उद्योग जो दिली की वाइस प्रेसिडेंट पी रह चुकी है अभी अध्यक्ष हैं दिली विमिन्स कमिशन की राजसभा में सांसद हैं उनके प्रती ऐसे अन्याएं हम को देखने मिलेगा तो शोभा नहीं देती है फिलाल इस बेहत गंभीर मामले में पुलिस की दस्टी में दूद का दूद और पानी का पानी करने में जुटी है स्वाती बालीवाल के साथ बसलुकी मामले में दिली पुलिस की तरफ से फाया दर्जोरी के बाद सियासी हंगामा तेज हो गया है बीजेपी लगातार इस मामले को लेकर आमादी पाथी और केश जिवाल पर हमला वर है यह रिपोर्ट देखिए इन तस्वीरों को गौर से देखिए जिस विभब कुमार पर स्वाती मालिवाल से मार पीच के आरोप लगे वो सीम अरविंद केश जिवाल के साथ घूंगते कैमरे में कैद हुए लेकिन हैरानी की बात ये है कि लखनाओ में जब आरविंद केश जिवाल से सवाल किया गया तो वो विभब कुमार पर चुप्पी साथ लिए कि दस्वाती मालिवाल से जुरिस सवालो पर केश जिवाल ने चुप्पी साथी तोधर प्रिक्ट मंत्री निर्मला सीथा रमन ने उनकी चुप्पी पर सवाल उठाए उन्होंने कहा कि उन्हें बताया गया कि आरोपी शक्स दिल्ली के सीम के साथ उत्तर प्रदेश में गूम रहा है आप गूम रहा है प्रिक्ट मंत्री चुप्पी शेम्फूल ने अर्विंद केश वाल पर करारा हमला बोला स्वाति मालिवाल जी ने डेली पुलिस को कम्प्लेन दिया है स्टेटमेन भी दिया है उन्होंने साथ में ये भी बोला है कि मेरा साथ जो हुआ है ओ बहुत ही बुरा हुआ है अभी प्रस्न यही है अगर बहुत बुरा हुआ है अर्बिन केजिर्वाल जी शुप क्यों रहे उनका सामने जब बुरा हुआ था अर्बिन केजिर्वाल कहा था ओही रुम में था कि नहीं था अगर एतना बुरा हुआ है जो स्वाती मालिवाल जी का ही भासा है कि मेरा साथ जो हुआ है बहुत बुरा हुआ है तब अभी भी ओ बैक्टी को लेके केजिरिवाल जी क्यों घूम रहा है केजिरिवाल के निजिस सचे विभब कुमार पर स्वाती मालिवाल के आरोपों के बाद से दिलने की सियासत में बड़ा तुफान खड़ा हो चुका है अर्विन केजिरिवाल जी ने स्वाती मालिवाल जी को पिटवाया है ऐसे में उनका ये दूसरा ओफेंस है और सुप्रीम कोट का संग्यान लेना चाहिए इसको और सुप्रीम कोट को उनकी जमान दरज्जी का जो है वो चुनाव तक भी रद करनी चाहिए ऐसे अक्यूस्ट का जो बार-बार ऐसा क्राइम कर रहा हो वो बाहर नहीं खुला गुमना चाहिए सुप्रीम कोट को इसका जरूर संग्यान लेना चाहिए अर्विन केजिरिवाल दिल्ली के मुख्य मंतरी आप से सिर्फ एक सवाल करना चाहता हूँ जब स्वाती मालिवाल के साथ इस तरह की घठना आपके आवास में हुई आप उस समय घर में मौजूद थे आखिर क्यों आपने एक महिला पर अत्याचार होने दिया क्यों आपने रुकने की कोशिश नहीं की क्यों आज चार दिन तक आप चुपी अक्के बैठें मैं अब भी आप से कहता हूँ कि अगर थोड़ी सी भी गैरत है तो तुरंत विभव को पुलीस के हवाले करें इस भी डिल्ली बीजबी महिला मोच्चा ने स्वाती मालिवाल के समर्थन में एक पत्र जारी कर दिया है यही नई बीजबी की कई महिला कारी करता स्वाती मालिवाल के आवास पर भी उन्हें समर्थन देरे पहुँच गई